कि नमस्त्री सुप्रपाद मैं बनास्काटा डिस्ट्रिक्ट के वाव गां से आया हूँ कि दो तीन दिन से में टीवी पर एड देख रहा था तो इसके नीचे डॉक्टर प्रविल सुरणा साब की एक एड आ रही थी कि उन्होंने कुछ अंदावाद में यरिक इंपेंड के लिए कैम किया हुआ है तो मैंने सोचा के एक साय कैसा होगा फिर मैंने यूटूब में जाके थोड़ा देखना पसंद किया कि वह कैसी उनका वीडियो है तो उनके आठ दस वीडियो मैंने देखे तो मुझे थोड़ा अच्छा है लग है कि ऐसा भी हो सकता है ऐसा मुझे उस सुपता हुई तो मैंने यह वीडियो के मद्यब से और शुरणा साथ की जो ठीटमेंट चल लिए वो देखने के बाद मुझे पता चला कि चलो ऐसे लोग भी है जो एसे लोगों की सिवा करने जिसको सुनने में तकलिक होती है बुलने में तकलिक होती है या तो फिर कर्ण दूस्ट जिसक दोगंडे तक मुझे ट्रीटमेंट दीगे, इसमें कोई ऑप्रेशन नहीं होता है, कोई मसीर नहीं दिया जाता है, मगर केवल कार्ण में डालने की दवाईयं होती है और हुमियपेटिक गुल्यों होती है, जिससे हमारे स्वास्त में कोई बदलाब नहीं आता है, मगर हमारा जो हमें जो तकलिब होती है वो जंट से जड़ कैसे रहात होती है इसके बारे जो उन्होंने दवाईय दिये और हमें दो तीन दिन तो तीन महीने की दवाईय और भी दिये जो गर जाके लेने की है और कैसे ट्रीटमेंट करने की कैसे इसकी कसरत होती है वो करने की ह तो हमने जो यहां तीन गंटे गुजा रहे उससे हमें थोड़ा जो तकलित थी जिस कान में वो कान में 25-30% अभे रहात हो गई है इसका बतलब जो पहले दीज में 25-30% रहात होती है तो मेरा ऐसा मानना है कि इस ट्रिट्मेंट से 100 टका रहात हो सकती है और मेरी सभी सुनदेखने वाले बाईयो को बेहनों को सभी घुज़ो प्रटना है कि आपको यह ट्रीक्मेंट लेनी चाहिए और इस ट्रीक्मेंट लेने से कोई विगाड़ तो है इनी आप एक टफ़ा आओगे इस ट्रीक्मेंट ढोगे तो आपको पता चलेगा कि सही में ऐ रहात मिंती है आरभ होता है जाहिए घंडियो बार